आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं Titus Andronicus को। William Shakespeare का एक प्ले है, ट्रेजेडी है, और अभी तक हमने जो बाकी की चार ट्रेजेडी पढ़ी थी जिनको फोर ग्रेट ट्रेजेडीज बोला जाता है, हैमलेट, किंग लियर, ओथेलो, मैकबेथ, इनसे ये थोड़ी सी अलग है, अच्छी है, इंटरेस्टिंग है और इम्पॉर्टेंट भी है। क्वेश्चंस इससे पूछे जाते रहे हैं एग्जाम में, इसीलिए करना आपको ज़रूरी है। कहानी इंटरेस्टिंग है, इसलिए आपको आराम से ध्यान रह जाएगी। थोड़ा सा चेंज किया है इस क्लास में मैंने। सबसे पहले तो कुछ शिकायतें आ रही थी कि सर आपकी वॉइस बहुत लो है, उसको थोड़ा सा तेज़ कीजिए, तो मैं कोशिश कर रहा हूँ तेज़ बोलने का। हो सकता है अगर आपको थोड़ा फ़र्क महसूस हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताना। सेकंड चीज़ ये है कि हर बार हम पहले समरी पढ़ते थे, इस बार हम पहले करेक्टर्स को पढ़ेंगे, क्योंकि शायद मुझे ऐसा लगता है कि अगर मैं आपको पहले करेक्टर्स को बताऊंगा तो आपको स्टोरी ज़्यादा अच्छे से समझ में आएगी, क्योंकि हम प्रॉपर पूरी कहानी तो पढ़ नहीं रहे हैं, हम बस उसकी समरी पढ़ रहे हैं। तो समरी तभी अच्छे से समझ में आएगी जब आप पहले उसके आपको करेक्टर्स पता होंगे। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। अगर किसी भी तरह की कोई भी शिकायत है ना, आप कमेंट सेक्शन में लिखिए, मैं उसको रिजॉल्व करने की ज़रूर कोशिश करूंगा। सेकंड चीज़ ये, आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। टेलीग्राम चैनल पे सारी पीडीएफ्स मिल जाएंगी, आप बस वीडियो देखिए, क्योंकि अगर आप वीडियो को ऐसे लिखने बैठ गए ना तो बहुत टाइम लगेगा, बहुत टाइम कंज्यूम कर लेंगे। वरना ये 20 मिनट की वीडियो अगर आप फास्ट स्पीड पे लगा के देखेंगे तो मेरे ख्याल से आप 10 मिनट में देख लेंगे। तो इस तरह से आपका बहुत टाइम बचेगा। टेलीग्राम से आप पीडीएफ डाउनलोड करना, मेरा टेलीग्राम ग्रुप है जिसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में पड़ा है, आप वहाँ से पीडीएफ डाउनलोड करना और पढ़ लेना बाद में। तो चलिए पहले करेक्टर लिस्ट जो है वो देखते हैं। सबसे पहले जो हमारा प्ले का प्रोटोगोनिस्ट है वो है Titus Andronicus. ये कौन है? General of Rome, tragic hero of the play. ठीक है, जनरल है रोम का, फादर है लवाइनिया और लूसियस का, मतलब इसके दो बच्चे हैं लवाइनिया और लूसियस। टाइटस जो है has spend the last ten years fighting Rome's enemies and winning honour for his country. Titus ने अपने दस साल, दस साल रोम के दुश्मनों से लड़ने में बिताए हैं और अपनी कंट्री, अपने देश के लिए सम्मान जो है वो जीतने में बिताए हैं। ठीक है, उसने अपने दस साल लगा दिए। Yet his heroic deeds have taken so much out of him that he feels incapable of leading his country despite its desire that he be its new emperor. तो उसकी इच्छा तो है कि वो अपनी कंट्री का क्या बने, एम्परर बने। उनकी जो देश है, उनकी जो कंट्री है, उनको एक नए राजा की ज़रूरत है। टाइटस की ऐसी इच्छा है, लेकिन वो फिर भी मना कर देता है अपनी कंट्री का नया राजा बनने से। ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। नेक्स्ट जो करेक्टर है वो है टामोरा। टामोरा कौन है? क्वीन ऑफ गॉथ्स है, मदर है किसकी? चिरॉन की और डेमेट्रियस की। ये एंटागोनिस्ट भी है एक तरह से प्ले की। Though her very first speech shows her to be a caring mother who has an appreciation for nobility of mercy. उसकी जो पहला भाषण है, पहली स्पीच है, उसे ऐसा पता चलता है कि वो बहुत ही केयरिंग मदर है। ठीक है, उसके अंदर ह्यूमैनिटी, नोवेल्टी, मर्सी, इन सारा, ये सारा भाव जो है वो उसके अंदर है, लेकिन ऐसा है नहीं। Tamora is associated with barbarism, savagery, okay.
Tamora exhibits extreme ruthlessness, particularly when she encourages her sons to rape Lavinia and says that she know not the meaning of pity. होता क्या है, हमें टैमोरा के एकदम भयंकर रूथलेस करेक्टर के बारे में तब पता चलता है जब वो अपने दोनों बेटे चिरॉन और डेमेट्रियस को ऑर्डर देती है कि वो लवेनिया जो टाइटस की बेटी है उसका रेप कर दें, और वो दोनों उसका प्ले में रेप करते हैं। वो एक बहुत ही भयानक दृश्य है, हम समरी में पढ़ेंगे तो समझेंगे उसको, ठीक है। उसके बाद एरॉन कौन है? एरॉन जो है वो टामोरा जो गॉथ क्वीन है उसका लवर है, मोरिस लवर है। लवानिया की बात हो चुकी है अभी। लवानिया कौन है? The only daughter of Titus Andronicus. Titus Andronicus की इकलौती बेटी है। She spurns Saturninus offer to make her his empress because she is in love with Bassianus. जो लवानिया है वो सैटरनाइनस के ऑफर को ठुकरा देती है कि वो उसकी वाइफ बन जाए, एम्प्रेस बन जाए। सैटरनाइनस कौन होता है? प्ले में एम्परर होता है, ठीक है, जहाँ का जनरल जो है वो टाइटस होता है। क्योंकि वो मना कर देती है, वो मना इसलिए करती है क्योंकि वो बेसेनियस से प्यार करती थी। शी इज ब्रूटली रेप्ड, उसको बहुत बुरी तरह से उसका रेप किया जाता है। Disfigured by Chiron Demetrius in the forest during the hunt. इसके अलावा उसको डिसफिगर भी कर दिया जाता है। डिसफिगर का मतलब होता है उसके अंगों को क्षति पहुंचाई जाती है, उसके हाथ पैर काट दिए जाते हैं, इस तरह की कुछ चीज़ें होती हैं प्ले में। तो बहुत ही बुरी तरह से ब्रूटली शी वॉज रेप्ड। इसके बाद देखते हैं मार्कस Andronicus, ये कौन है? ब्रदर है Titus Andronicus का, ओके। उसके बाद बसैनियस, बसैनियस लवेनिया का लवर है और छोटा भाई है सेटरनाइनस का। सेटरनाइनस कौन है? एम्परर है, okay. It is to him that Lavinia is engaged, ठीक है। लवानिया जो है वो पहले से ही जो बसैनियस है उसके साथ इंगेज्ड है। He is murdered by Chiron and Demetrius. In the end Bassianus को चिरॉन और डेमेट्रियस के द्वारा मार दिया जाता है। But Quintus and Marcius are framed for his murder, लेकिन उसका इल्ज़ाम जो है वो किस पे थोपा जाता है? ये टाइटस के बेटे होते हैं क्विंटस और मैरिसियस, इन पे थोपा जाता है, which leads to their beheading. और इसके जो सजा होती है उन्हें क्या मिलती है? उनका सर काट दिया जाता है, ओके। अब ये लूसियस, लूसियस कौन है? टाइटस का ओनली सर्वाइविंग सन, जो जिंदा बचता है टाइटस के सारे बेटों में से। He defends his sister Lavinia, वो अपनी सिस्टर लवेनिया को डिफेंड करता है from their father after she runs away with Bassianus. जब वो बसैनियस के साथ भाग जाती है तो उसके पिता जो है वो गुस्सा हो जाते हैं, टाइटस जो होते हैं बहुत, तो वो अपनी बेटी, वो अपनी बहन को डिफेंड करता है। He tries to free his captive brother Quintus and Marcius, वो अपने जो कैप्टिव जो बंदी भाई हैं उनको भी छुड़ाने की कोशिश करता है। For which he banished from Rome, जिसके लिए उसे रोम से निष्कासित कर दिया जाता है। The people of Rome support him over Saturninus, और जो रोम के लोग होते हैं वो सैटरनाइनस की जगह पे उसको सपोर्ट करते हैं कि इसको एम्परर बनना चाहिए था, क्योंकि सैटरनाइनस कैसा था? बहुत ही क्रूर था, ओके, रूथलेस था।
अब नेक्स्ट हम बात करेंगे चिरॉन और डेमेट्रियस की, ये तो आपको पता ही है। टू गॉथ प्रिंसेस हैं, सन है किसके, टामोरा के। दे मर्डर बसेनियस, बसेनियस का मर्डर करते हैं। Then brutally rape and disfigure Lavinia, Lavinia का रेप करते हैं और उसे डिसफिगर कर देते हैं। They are finally killed by Titus, और टाइटस के द्वारा फाइनली मारे जाते हैं। तो वो अब आपने सारे करेक्टर्स पढ़ लिए हैं, अब समरी पढ़ने में जो है वो बहुत ही आसानी होने वाली है आपको। तो चलिए पहले समरी पढ़ते हैं इसकी। समरी जो है वो Titus Andronicus कौन है, रोम का जनरल है। Returns from ten years of war, दस साल का युद्ध करके वो लौटता है। With only four out of twenty five sons left, मतलब उसके पच्चीस बेटों में से सिर्फ चार बेटे बचते हैं, उनके साथ वो वापस लौटता है। He has captured Tamora queen of Goths, उसने जो टामोरा क्वीन ऑफ गॉथ्स है उसको बंदी बना रखा है, उसके तीन बेटों को भी बंदी बना रखा है और उसका जो मोरिस लवर है एरॉन उसको भी बंदी बना रखा है, उनके साथ वो वापस लौटता है। In obedience to Roman rituals, जो रोमन रिचुअल्स हैं उनके ओबीडियंस में ही sacrifices her eldest son to his own dead son. वो क्या करता है, टमोरा का जो सबसे बड़ा बेटा होता है उसका सेक्रीफाइस कर देता है। किस लिए करता है, क्योंकि उसके जो मरे हुए बेटे थे उसके लिए जो टमोरा का सबसे बड़ा बेटा होता है उसका सेक्रीफाइस कर देता है। और इससे क्या होता है, सारा प्ले जो है वो यहीं से शुरू होता है। Which earns him Tamora's unending hatred and her promise of revenge. इससे क्या होता है, टमोरा जो होती है उससे बुरी तरह से कभी ना ख़त्म होने वाली नफरत जो है वो करने लगती है और वो प्रॉमिस करती है अपने आप से कि वो एक दिन बदला जो है वो ज़रूर लेगी। अच्छा, इसी बीच एक छोटा सा सीन होता है, मैंने समरी में इंक्लूड नहीं किया है। उसमें ये क्वेश्चन रहता है कि जो साम्राज्य है, जो देश है, उसका राजा कौन बनेगा, नया राजा कौन बनेगा, क्योंकि पुराना राजा शायद रहा नहीं था या जो भी हुआ था। तो इसमें लोग जो हैं वो सपोर्ट करते हैं कि टाइटस को एम्परर बना दिया जाए, लेकिन टाइटस मना कर देता है और एम्परर कौन बनता है, सेटरनाइनस बनता है। ओके, उसके बाद क्या होता है, टामोरा जो है made empress by the new emperor Saturninus. और सेटरनाइनस क्या करता है, ऑफर करता है कि टामोरा को वो अपनी वाइफ बनाएगा और एम्प्रेस बनाएगा। To get back at Titus, she schemes with her lover Aaron to have Titus two sons framed for the murder of Bassianus. अब वो क्या करता है, जो टामोरा होती है वो टाइटस से बदला लेने के लिए क्या करती है, वो अपने लवर एरॉन के साथ थोड़ी मिली भगत करती है, चालें चलती है और वो टाइटस के दो सन जो होते हैं उनको फ्रेम करती है एज अ मर्डर। किसके, बसेनियस के। वो बसेनियस का मर्डर करवा देती है अपने दोनों बेटों से, डेमेट्रियस और चिरॉन से, और वो बदले में इल्ज़ाम किस पे थोप देती है, टाइटस के दोनों बेटों पे। वो ऐसा फ्रेम करती है कि मर्डर इन्होंने ही किया है और टाइटस मान भी जाता है कि हाँ मर्डर इन्होंने ही किया है। और जो बेसेनियस कौन होता है, एम्परर का ब्रदर होता है। ओके, Titus sons are beheaded. होता क्या है, टाइटस के दोनों बेटों को बिहेड कर दिया जाता है, सर काट दिया जाता है उनका। Unappeased, she urges her son Chiron and Demetrius to rape Titus daughter Lavinia. इससे भी उसको खुशी नहीं मिलती है जो टेमोरा होती है, वो क्या करती है, अपने दोनों बेटों चिरॉन और डेमेट्रियस से अर्ज, उनसे जोर दे के कहती है कि तुम टाइटस की डॉटर लवेनिया का रेप कर दो। After which they cut off her hands and tongue so that she cannot give their crime away. होता क्या है, रेप करने के बाद वो उसके दोनों हाथ काट देते हैं, जीभ भी काट देते हैं, जिससे वो बता ही ना पाए कि उस, उसका जो रेप है वो किसने किया, उसके साथ ऐसी हरकत किसने की है। फाइनली आखिरकार होता क्या है, even Titus last surviving son Lucius is banished from Rome. जो टाइटस का आखिरी बचा हुआ बेटा होता है ना, बेटी को डिसफिगर कर दिया जाता है, दोनों बेटे मार दिए जाते हैं, जो बचा हुआ बेटा होता है उसको रोम से निष्कासित कर दिया जाता है। He subsequently seeks alliance with the enemy Goths. इसके बाद उसे क्या करना पड़ता है, जो एनिमी होते हैं, गॉथ्स होते हैं, लूसियस को उनसे अलायंस करना पड़ता है in order to attack Rome, Rome पे आक्रमण करने के लिए। Each new misfortune hits the aged, tired Titus with heavier impact. हर जो दुर्भाग्यशाली घटना होती है वो बुरी तरह से हिट करती है जो एज, एज मतलब बूढ़ा होता हुआ जो टाइटस होता है, टायर्ड मतलब थका हुआ टाइटस होता है, उस पर एक बड़ा इम्पैक्ट डालती है। इवेंचुअली आखिरकार he begins to act oddly and everyone assumes that he is crazy. वो सनकी पने के एक्ट करने लगता है और सबको लगता है टाइटस जो है वो पागल हो गया, पगला गया है। Tamora tries to capitalize on his seeming madness by pretending to be a figure of revenge. Come to offer him justice if Titus will only convince Lucius to cease attacking Rome. अब टमोरा एक और चाल खेलती है, वो प्रिटेंड करती है कि वो उसको जस्टिस देगी, न्याय देगी, लेकिन वो तभी उसको न्याय देगी अगर जो लूसियस है वो उसको समझा लेता है कि वो रोम पे आक्रमण ना करे। टाइटस क्या होता है, Titus having feigned his madness all along tricks her, captures her sons, kills them and makes pie out of them. He feeds this pie to their mother in the final scene. इसी बीच क्या होता है, टाइटस जो है वो पागल पागल नहीं हुआ था, he feigned his madness. Feign means होता है बहाना करना। वो अपनी मैडनेस, अपने पागलपन का बहाना कर रहा था। उसने टामोरा को फंसाया था और चूंकि अब वो उसके पास आ गई थी, वो उसको बंदी बना लेता है। उसके दोनों बेटे जो डेमेट्रियस और चिरॉन होते हैं उनको भी बंदी बना लेता है, दोनों को मार देता है, दोनों की पाई बनाता है और वो इसको खिलाता है उसकी माँ को। फाइनल सीन में ऐसा होता है। इसके बाद क्या होता है, वो टैमोरा को भी मार देता है और लवैनिया अपनी बेटी को भी मारता है। अपनी बेटी को इसलिए मारता है ताकि उसकी जो सफरिंग्स हैं वो ख़त्म हो सकें। A wash of killings ensue, the only people left alive are Marcus, Lucius, young Lucius and Aaron. तो होता क्या है, बहुत सारी किलिंग्स होती हैं, उसके बाद इवन टाइटस भी मर जाता है और जो आ, केवल जो लोग जिंदा बचते हैं उनमें कौन होता है, मार्कस होता है, लूसियस होता है, यंग लूसियस होता है और एरॉन होता है। Lucius has the unrepentant Aaron buried alive, जिंदा गाड़ देता है उसको एरॉन को, जिसको कोई पछतावा नहीं होता है अपने किए का। तो लूसियस क्या करता है, एरॉन को जिंदा गाड़ देता है। And Tamora's corpse thrown to the beast, और टमोरा की जो लाश है वो बीस्ट जानवरों में फिकवा देता है। He became the new emperor of Rome, और वो फाइनली नया एम्परर बन जाता है रोम का। तो I hope आपको कहानी समझ में आई होगी, अच्छे से समझ में आई होगी। चलिए अब शुरू करते हैं इसकी इंपॉर्टेंट लाइंस। सबसे पहली लाइन है ओ क्रूअल इरिलीजियस पाइटी, ये किसने बोली है? टामोरा ने बोली है। अगली लाइन है content thee prince I will bestow to thee the people's heart and wean them from themself, ये कौन बोलता है? टाइटस बोलता है। And make them know what this to let a queen kneel in the streets and beg for grace in vain, ये कौन बोलता है? टामोरा बोलती है। नेक्स्ट लाइन है she is a woman therefore may be wooed, she is a woman therefore may be born, she is Lavinia therefore must be loved, ये कौन बोलता है? डेमेट्रियस बोलता है। इंपॉर्टेंट लाइन है ये। Madam though Venus govern your desire Saturn is dominator over mine, ये कौन बोलता है? एरॉन बोलता है। किससे बोलता है? टामोरा से बोलता है। Vengeance in my heart, death in my hand, blood and revenge are hammering in my head, ये कौन बोलता है? एरॉन बोलता है। एकदम क्रूअल होता है। The worse to her the better loved of me, कौन बोलता है? टामोरा बोलती है। Alas, a crimson river of warm blood, like, like to a bubbling fountain stirred with wine, doth rise fall between thy roased lips, coming and going with thy honey breath. ये कौन बोलता है? मार्कस बोलता है। मार्कस कौन होता है? ध्यान रखना, टाइटस का ब्रदर होता है। Okay, Marcus. Why foolish Lucius dost thou not perceive that Rome is but a wilderness of tigers, ये कौन बोलता है? टाइटस बोलता है। Alas, poor man, grief has so wrought on him, he takes false shadows for true substances, Marcus बोलता है। आगे है I have done a thousand dreadful things as willingly as one would kill a fly, and nothing grieves me heartily indeed, but I can I can not do ten thousand more. कहता है बहुत सारी मैंने ऐसी डीड्स की हैं जो बुरी हैं, मैं मक्खियों की तरह लोगों को मार दूंगा, लेकिन इससे ज़्यादा मैं ऐसी दस हज़ार डीड्स और नहीं कर सकता। कौन बोलता है? एरॉन बोलता है। Die die Lavinia, thy shame with thee, and with thy shame thy father sorrow die, ये कौन बोलता है? टाइटस बोलता है। O let me teach you how to knit again the scattered corn into one mutual sheaf, these broken limbs again into one body, ये मार्कस बोलता है। I hope आपको प्ले पसंद आया होगा। इसकी जो पीडीएफ है फिर से बता रहा हूँ, टेलीग्राम ग्रुप पे मिल जाएगी, आप ज्वाइन कीजिए। तुरंत अपलोड नहीं होती है, एक या दो दिन बाद अपलोड हो जाती है, आराम से आपको मिल जाएगी। आप उस ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए। इससे पहले भी जितने प्लेज मैंने कराए हैं सबकी जो पीडीएफ है वो टेलीग्राम ग्रुप पे पड़ी हुई है। इसके अलावा मैं जितना भी कंटेंट, चाहे ग्रामर हो, लिटरेचर हो, जो भी मैं पढ़ाता हूँ सबकी पीडीएफ टेलीग्राम ग्रुप पे डाल देता हूँ, आराम से ईजिली आपको वहाँ पे मिल जाएगी, तो आपका टाइम वेस्ट नहीं होगा बिल्कुल भी। तो अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.